नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आसुबट आइंस में आप सभी का स्वागत है इस वक्त भारत के उस्क्री भारत में बारिस ही बारिस देखने को मिल रही है दो तीन दिनों से पहले आपको बताते चलू की कडाकी की धूप अधिक गर्मी और बहुत सारे ऐसे गर्मियों लोग तडप रहे थे आज जो है बारिस का जो मौसम आप देख रहे हैं इसमें मनुस को काफी राहत मिला है जीवन में ठंडक राहत के साथ भरा मौसम देखी जा रही है इस वक्त वारण सी अयोध्या सुल्तानपूर अमबेटकन नगर और भी जिलों के आसपा सुत्री भारत के सभी जगह पर बारिस इबारिस दिख रही है जिसका आप फूटेज देख रहे हैं या अयोध्या से आपको दिखा रहा हूं वारिस का जो सामन का महिना था उसमें अधिक बारिस तो नहीं हुआ भोले नाज जी नहीं किये लेकिन वहीं पर आज जो चल है मौसम उसमें ब काफी लाब मिला है जिसे की आप जानते हैं कि धान की फसल इस मौसम में लगातार सभी का जो है पैदावार हो रहा है सभी बढ़ रहा है और हरा भरा इस वक्त खेती का नजारा आप देख रहे हैं लगभग के आपको बता दूं कि हवाओं के साथ साथ मौसम का जो मिजाज वो अलगातार बरता जा रहा है और बारिस की बारिस का जो अंबार आप देख रहे हैं हर जगह आतालाबों में और सड़कों की पिनारे बारिस का जो पड़ाव रहा है वह काफी भर चुका है लोगों में अब जो है बारिस के लेकर काफी रहत महसूल करने जिस तरह से जो है दो पसीना और कडाके की गर्मी से बेहाल थे आज इसे देखते हुए आज मनुस को काफी लाब मिलने का असार दिखाई दे रही है वहीं पर या दवन आपको बता दो कि फसलों को लेकर भी काफी फाइदा किसानों को मिलने जा रही है या मौसम में आपको बता दो कि या बारिस जो है खाद का भी काफी काम कर रहा है जिसे की धान की हमेशा फसलों के लेकर बारिस की पानी जो लाबदायक होती है बहुत ही लाबदायक किसानों को मिलती है इसे रहत आज महसूस कर रहे हैं सभी किसान भाई और आज बारिस को ले बारिस का जो तुलना अत्मक जो रहा भगवान कर रहे हैं आज बहुत ही जो सरहनिये कारी के साथ किसान भाई बहुत ही खुशी से जहार कर रहे हैं आज बारिस का जो अमबारा आप देख रहे हैं कहीं बारिस कहीं ठंडक की नजारे के साथ साथ इस वक्त मनुस को काफी आपका फाइदा आज किसान भाई उठा रहे हैं इससे की काफी किसान भाई आज अग्रेसिव हैं और बहुत ही किसान खेंती को लेकर अब उनका फाइदा जिस तरह से नजर आ रहा है या बारिस का मौसम इसी वक्त जब मौसम होता है किसान भाई सोचते हैं कि हमारे जो है बा पारिस हो जाए भगवान कर देंद इसे बहुत बड़ा लाब हो इसलिए मिलता है कि पैट्रोल डीजल इस वक्त काफी महंगा है और यह मौसम में या दिबारिस का मौसम हो जाता है तो काफी जू है किसान भाई को लाब मिलता है जिससे कि आप समझ सकते हैं कि एक छेती फसल क करते वक्त बहुत सारे कीमत देने पड़ते हैं डीजल पेट्रोल में इंजनों में काफी जो है यह पैसे लगते हैं फ्यूल में वह अब जो है बहुत ही लाफ दायक का नचारा देखने के मिल लाई है वहीं पर आपको बता दूं कि या फसल किसानों के लिए सोने जैसे बारि आई कौन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए धन बात